Back to my channel Smartiee zone. So guys finally कल RRB NTPC का आंसर किया गया level three, level five, level two और सबने आंसर किया अभी तक चेक कर लिया होगा। मैंने एक सर्वे क्रिएट करा था जिसमें मैंने कमेंट सेक्शन में आपको बोला था कि अपना जोन कमेंट करना, किस लेवल में आपने कितने अटैम्प्ट किए हैं ये भी कमेंट करना, ठीक है। तो बहुत सारे कैंडिडेट ने यहाँ पर कमेंट किए थे और ऑल्सो जो मैंने कम्युनिटी में पोस्ट डाला था उसमें भी बहुत सारे कैंडिडेट ने अपने स्कोर को शेयर करा है, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा एनालिसिस करने के बाद मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। मैंने बहुत सारे यहाँ पर सर्वे देखा जिसमें कैंडिडेट के स्कोर को मैं एनालाइज करा है और मैं यहाँ पर जोन वाइज आपको कट ऑफ बताऊँगा। जो स्टेट का जो जिस जोन का कट ऑफ हाई रहता है उसके बारे में बताऊँगा, जिस जोन का कट ऑफ लो रहता है उसके बारे में बताऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या करा है, जो आपका अभी रिसेंट में लेवल सिक्स लेवल फोर का एग्ज़ाम हुआ था उसका भी कट ऑफ को एनालाइज करा जोन वाइज, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर मैंने इस वीडियो के लिए मेहनत करा है, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगे, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं कट ऑफ की। देखो कट ऑफ कुछ नंबर ऑफ फैक्टर पर डिपेंड करेगा, ठीक है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि कैंडिडेट के अटैम्प्ट कितने थे, ठीक है, कैंडिडेट ने कितने स्कोर किए। तो उसके लिए मैंने सर्वे क्रिएट करा था, तो उसमें मुझे यहाँ पर क्लियर पता चला कि कैंडिडेट के अटैम्प्ट कितने आ रहे हैं, ठीक है। उसके बेसिस पे अभी यहाँ पर कट ऑफ बताने वाला हूँ। ऑल्सो जो इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए वो है लेवल ऑफ एग्ज़ाम, ठीक है, कि एग्ज़ाम का लेवल कैसा था। अगर लेवल ऑफ एग्ज़ाम ईजी रहता है तो कैंडिडेट के जो अटैम्प्ट होते हैं वो हाई होते हैं। अगर ये हार्ड रहेगा तो कैंडिडेट के अटैम्प्ट क्या होंगे, लो होंगे, इस पर कट ऑफ बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। फिर ये यहाँ पर आता है फैक्टर कि कितने गुना कैंडिडेट आगे जाएंगे टाइपिंग में, ठीक है, जो टाइपिंग वाली पोस्ट है उसके लिए। फिर यहाँ पर आता है कि जो वैकेंसीज थी वो कितने और क्या कंपटीशन लेवल है, ठीक। तो अगर हम बात करें तो टाइपिंग वाली पोस्ट के लिए यहाँ पर लगभग आठ गुना कैंडिडेट सेलेक्ट किए जाएंगे, ठीक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर कट ऑफ पर इम्पैक्ट डाल सकता है, ठीक। दूसरी बात हम बात करें तो जो आपका यहाँ पर लेवल ऑफ एग्ज़ाम था, हम लेवल टू और लेवल फाइव का ले लें, ठीक है, जो आपका लेवल टू और लेवल फाइव का एग्ज़ाम हुआ वो मॉडरेट लेवल का हुआ, ठीक है। मॉडरेट टू हार्ड भी आप इसको बोल सकते हो, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट का ये कहना था कि सर लेवल टू का जो एग्ज़ाम था वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर हार्ड आया था, ठीक। जो लेवल थ्री का एग्ज़ाम हुआ था ना, वो एग्ज़ाम अच्छा हुआ, ईजी हुआ, ईजी टू मॉडरेट उसको बोल सकते हैं, वो ज़्यादा हार्ड लेवल का कोई यहाँ पर क्वेश्चन नहीं था लेवल थ्री में, ठीक है। तो यहाँ पर मेरिट ज़्यादा जाने की चांसेस है, ओके। अब हम बात करते हैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो कैंडिडेट के अटैम्प्ट हैं, ठीक है। अब अटैम्प्ट के बारे में एक चीज़ यहाँ पर ध्यान दो, आंसर की आने से पहले कुछ कैंडिडेट का अटैम्प्ट नाइन्टी था, अब उनका घट के कितना हो गया वो अभी आप कमेंट सेक्शन में देखोगे, ठीक है। ये देखो, ये आ, इनका अटैम्प्ट है फिफ्टी एट, सिक्सटी थ्री और सिक्सटी ऐसे करके इन्होंने अटैम्प्ट करा है, ठीक है। अब एक कमेंट मैंने पिक करा है जिससे आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि एक्यूरेसी का क्या रोल था और मैंने क्या बोला था उस टाइम और वो चीज़ कैसे सच हो गई, ठीक है। मैंने क्या बोला था कि अगर आप 90 प्लस भी अटैम्प्ट कर लोगे, ठीक है, एक्यूरेसी नहीं रहेगी तो आपका यहाँ पर नंबर कम होगा, ठीक। अब यहाँ पर देखो इस कैंडिडेट की बात करते हैं, मुंबई जोन से हैं ये, ठीक है। 97 इन्होंने अटैम्प्ट करा था, देखो 51 इनका नंबर आ रहा है, ठीक, 51 नंबर आ रहा है, मतलब समझ रहे हो कितना ज़्यादा यहाँ पर इनका नेगेटिव चला गया। ठीक, मैंने आपको पहले ही बताया था कि ज़्यादा अटैम्प्ट आप करोगे वो यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं है, आप कितने सही अटैम्प्ट करते हो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इन्होंने 98 करा, यहाँ पर 63 नंबर इनको आया, 99 करा, इनको 65 यहाँ पर मिला, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट थे जो बहुत ज़्यादा अटैम्प्ट कर रहे थे, बोले थे पेपर तो हलवा है, लेकिन एक्यूरेसी पर ध्यान नहीं दीजिएगा तो बिल्कुल आपका जो नंबर है वो माइनस में जाएगा, नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर है। ये मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो कैंडिडेट बोले हैं सौ प्लस अटैम्प्ट कर रहे हैं वो सेवेंटी से आगे नहीं बढ़ेंगे जब आंसर की आएगा तो, ठीक है। ये मैंने आपको पहले ही समझा दिया था। बहुत सारे कैंडिडेट बोले थे सर आपने जो कटअप बताया वो बहुत कम लग रही है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैंने सब कुछ एनालाइज करके एक्यूरेसी जो था, मैंने एग्ज़ाम रिव्यू सेंटर पर जाकर जब करा था तो वहाँ पर मैंने एक्यूरेसी कैंडिडेट से पूछा था, सारे का एक्यूरेसी लगभग एट्टी फाइव एटी के अराउंड था, नाइन्टी प्लस तो किसी ने नहीं बताया वहाँ पर। आपने देखा होगा किसी ने नहीं बोला होगा कि नाइन्टी प्लस मेरा एक्यूरेसी है। अब दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो लेवल फाइव और लेवल टू की जो कटऑफ है वो और, और यहाँ पर कम जाएगी, वो है आपका अटेंडेंस। अटेंडेंस यहाँ पर ऑलमोस्ट हम देखें तो एटी परसेंट ही रही है, ठीक है, एटी परसेंट से कम ही रही है, सेवेंटी नाइन पॉइंट समथिंग, लेकिन मैंने एक ओवरऑल लिया है एट्टी परसेंट आपकी अटेंडेंस रही है लेवल फाइव और लेवल टू एग्जाम में, इससे ज़्यादा अटेंडेंस नहीं लगी है, ठीक है। तो ये भी एक फैक्टर हो गया जहाँ पर कट ऑफ कम जाएगी, ठीक है। अब इतने कुछ मैंने एनालाइज करा है, जैसे मैंने यहाँ पर कमेंट एनालाइज करा है, कैंडिडेट के स्कोर एनालाइज करा, कंपटीशन क्या है एनालाइज करा, कितने ऐसे पोस्ट है जो टाइपिंग के लिए ये एनालाइज करा है। अब इन सारे एनालिसिस के बेसिस पे अगर हम बात करें एक सेफ स्कोर की, जो कि मैं लेवल टू और लेवल फाइव के लिए बताने जा रहा हूँ, तो सबसे पहले ध्यान से सुनना, हाई जोन, लो जोन और मॉडरेट जोन, इन तीनों को मैंने अलग अलग डिवाइड करा है और सबको मैं यहाँ पर एक कैटेगरी में बांट लिया हूँ ताकि आपको समझ में आए कि किस जोन का कट ऑफ कितना रहेगा, किस जोन का कितना कम जाएगा और हाई जाएगा। तो हम पहले बात करते हैं फाइव और थ्री, लेवल फाइव और थ्री के बारे में, ठीक। यू आर की हम बात करें, सबसे पहले मैं बताता हूँ आपको सबसे ज़्यादा जो हाई जोन कट ऑफ है वहाँ पर क्या रहेगा, ठीक है, जिसमें कि कौन कौन से जोन आते हैं ये आप सुन लो। लेवल फाइव और लेवल टू का बता रहा हूँ, जिसमें कि इलाहाबाद, चंडीगढ़, अजमेर, पटना, कोलकाता, रांची, मालदा, ठीक है, ये ऐसे यहाँ पर जोन है जहाँ पर कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई जाती है, ठीक है। अब ये मैं आपको बता रहा हूँ लेवल फाइव और लेवल टू के लिए। यूआर में अगर आप सेवेंटी फाइव से लेकर एटी सही करे हो तो बिल्कुल आप यहाँ पर सेफली निकल जाओगे, ठीक है। इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाने वाली है, एक्सपेक्टेशन है कि 75 के अराउंड ही रहेगा, उससे ऊपर नहीं जाएगी, ठीक है। लेकिन मैंने एक रेंज बता दिया क्योंकि एग्जैक्ट कट ऑफ प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल है, ठीक। ये सबसे ज़्यादा हाई जोन कट ऑफ मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक। अभी देखो यहाँ पर लो जोन को भी बताऊँगा। आगे हम बात करें ओबीसी की, ठीक है, ओबीसी की भी यहाँ पर बात करते हैं, कैटेगरीज वाइज और जोन वाइज बताना है। सेवेंटी प्लस अगर आपने यहाँ पर करा है बिल्कुल सेफ हो। अगर हम बात करें एससी की, सिक्सटी से सिक्सटी से लेकर सिक्सटी फाइव आपने यहाँ पर करा है, बिल्कुल आप यहाँ पर सेफ हो। एस टी की बात करें फिफ्टी फाइव से लेकर सिक्सटी के बीच आपने करा है, बिल्कुल आप यहाँ पर सेफ हो। अगर हम ई डब्ल्यू एस की बात करें, ई डब्ल्यू एस में अगर आपने सिक्सटी सिक्स से लेकर सेवेंटी के बीच करा है, बिल्कुल आप यहाँ पर सेफ हो, ठीक है। ये ऐसे स्टेट की कट ऑफ बता रहा हूँ जो उनकी यहाँ पर सबसे ज़्यादा हाई कट ऑफ रहती है। अब हम बात करते हैं मॉडरेट जोन के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आता है मॉडरेट जोन में कौन कौन सा आता है, लेवल टू और लेवल थ्री के भी, LEVEL-5 की बात हो रही है, ठीक है। लेवल टू और LEVEL-5 की बात अभी हो रही है, लेवल थ्री का मैं अलग से बताऊँगा, ठीक। तो यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर आता है मुंबई, सिकंदराबाद, ठीक है, बैंगलोर, फिर आपका आता है गोरखपुर, भोपाल, मुजफ्फरपुर, सिलीगुड़ी, ठीक है। ये ऐसे जोन है जहाँ पर कट ऑफ मॉडरेट रहता है, ठीक। यूआर की यहाँ पर बात कर लें 72 से लेकर 75 के बीच रहने वाला है। वहीं बात कर ले ओबीसी की कट ऑफ क्या रहेगी, तो ओबीसी की यहाँ पर जो कट ऑफ है वो 68 से लेकर 71 के बीच रहेगा। आगे हम चले तो आगे है आपका एससी और एसटी, ठीक है। एससी की जो कट ऑफ है यहाँ पर वो 56 से लेकर 62 के बीच रहेगा। और एसटी की बात करें, एसटी की जो कट ऑफ है 54 से लेकर 58 के बीच यहाँ पर रहेगा, ठीक है। ईडब्ल्यूएस की बात कर लें 62 प्लस इनफ है यहाँ पर, इतना स्कोर आएगा, बिल्कुल आप यहाँ पर सेफली निकल जाओगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं लेवल फाइव और लेवल टू के सबसे लो कट ऑफ जोन के बारे में, ठीक है, जहाँ पर कट ऑफ सबसे लो रहती है। अब उसमें कौन कौन से स्टेट जोन आते हैं मैं आपको बता देता हूँ। उसमें आता है आपका जमुई, ठीक है, फिर आपका गुवाहाटी, बिलासपुर, भुवनेश्वर, चेन्नई और अहमदाबाद और त्रिभुवननाथ जो है आपका यहाँ पर जोन आता है, ठीक। इन सारे जोन में कट ऑफ सबसे ज़्यादा लो रहता है। अगर हम यूआर की बात करें तो यहाँ पर 68 से लेकर 72 के बीच अगर आपकी अटैम्प्ट है, बिल्कुल आप सेफली निकल जाओगे। ओबीसी की बात करें 65 प्लस भी आपने यहाँ पर सही कर लिया, बिल्कुल आप सेफली निकलोगे। अगर हम बात कर ले एससी की तो 55 प्लस यहाँ पर इनफ है। अगर आपने इतना क्वेश्चन सही करा है बिल्कुल आप यहाँ से निकल जाओगे सेफली। और अगर आपने 52 प्लस स्कोर कर लिया है एसटी में तो निकल जाओगे सेफली। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 56 से लेकर 61 के बीच अगर आपके यहाँ पर स्कोर है, सेफली आप यहाँ से निकल जाओगे। इतना आपने सही करा है तो बिल्कुल आपका यहाँ पर सिलेक्शन कंफर्म हो जाएगा। ये जो कट ऑफ बता रहा हूँ आगे की स्टेज के लिए बता रहा हूँ कि इतना आप अगर कर रहे हो तो सी बी टी टू आपका क्वालिफाई हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करें तो नेक्स्ट आता है आपका यहाँ पर आ, लेवल थ्री का कट ऑफ, ठीक है। ये तो मैंने लेवल फाइव और लेवल टू का बताया, अब लेवल थ्री के बारे में बात करते हैं। लेवल थ्री के जो कट ऑफ रहेंगे वो सबसे पहले मैं हाई कट ऑफ जोन के बारे में बात कर लेता हूँ। हाई कट ऑफ जोन की बात करें तो उसमें आता है आपका कौन कौन सा जोन, उसमें आता है आपका इलाहाबाद, चेन्नई, अजमेर, पटना, कोलकाता, रांची, मालदा। अगर बात करें यहाँ पर लेवल थ्री में क्या कट ऑफ रहेगी तो यहाँ पर जो कट ऑफ है वो सेवेंटी एट से लेकर एटी टू के बीच रहेगी, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ है लेवल थ्री में थोड़ा ईजी लेवल का एग्ज़ाम था, कंपटीशन भी यहाँ पर हाई है, तो यहाँ पर कट ऑफ थोड़ी सी ज़्यादा जाने की चांसेस है, ठीक।
अगर ओबीसी की बात करें, देखो मैं आपको खुश करने के लिए ये नहीं बोल सकता कि यहाँ पर आप साठ प्लस करोगे हो जाएगा, क्योंकि लेवल थ्री का जो एग्जाम लेवल रहा है उसके अकॉर्डिंग ही बात कर रहा हूँ, ठीक है। सेवेंटी फाइव प्लस यहाँ पर इनफ है। अगर हाई स्टेट कट ऑफ की बात करें तो वहीं बात कर लें एस सी एस टी की, तो एस सी एस टी की बात करें तो एस सी एस टी की जो कट ऑफ है यहाँ पर वो सिक्सटी फाइव प्लस अगर आप एस सी में कर लेते हो तो निकल जाओगे, और सिक्सटी प्लस अगर आप एस टी में करते हो तो सेफली निकल जाओगे, ठीक है। ई डब्ल्यू एस की बात कर लें तो यहाँ पर सिक्सटी एट से लेकर सेवेंटी के बीच आपका ई डब्ल्यू एस का कट ऑफ रहने वाला है। अब वहीं हम बात कर लें मॉडरेट जोन की, कि जहाँ पर कट ऑफ यहाँ पर मॉडरेट रहेगा लेवल थ्री में, तो ऐसे स्टेट में कौन कौन से जोन आते हैं, तो मैं आपको बता सॉरी ऐसे जोन में कौन कौन से स्टेट आते हैं, तो मॉडरेट लेवल की बात करें मुंबई, सिकंदराबाद, बेंगलोर, गोरखपुर और भोपाल, मुजफ्फरपुर, सिलीगुड़ी, यहाँ पर कट ऑफ मॉडरेट रहता है। लेवल थ्री की बात करें यूआर में सेवेंटी फाइव के अराउंड अगर आपने स्कोर करा या सेवेंटी फाइव से प्लस बोल लो तो बिल्कुल आप निकल जाओगे यहाँ से सेफली। ओबीसी की बात कर लें सेवेंटी प्लस या सेवेंटी टू प्लस बोल लो, ठीक है, सेवेंटी टू प्लस, क्योंकि यहाँ पर लेवल ऑफ एग्जाम हल्का सा इजी मॉडरेट रहा है, इसलिए मैं यहाँ पर बता रहा हूँ इतना कट ऑफ जाना ही जाना है, ठीक है, सेवेंटी टू प्लस इनफ है। नेक्स्ट हम बात करें एससी और एसटी के बारे में, तो एससी की जो कट ऑफ है सिक्सटी टू से लेकर सिक्सटी फोर के बीच रहेगा। वहीं बात कर ले फिफ्टी एट से लेकर सिक्सटी के बीच आपकी जो कट ऑफ रहेगी वो एसटी की रहेगी, ठीक। ई डब्ल्यू एस की बात करें, ई डब्ल्यू एस का जो यहाँ पर कट ऑफ जाने वाला है वो जाने वाला है सिक्सटी फाइव प्लस, ये आपका यहाँ पर सेफ स्कोर रहने वाला है। लो जोन की बात करें जहाँ पर कट ऑफ आपका लो रहता है, लेवल थ्री की हम बात कर ले जिसमें कि आपका कौन कौन सा जोन आएगा, उसमें आएगा आपका जमुई, गुवाहाटी, बिलासपुर, भुवनेश्वर, चेन्नई, अहमदाबाद यहाँ पर आएगा। तो यहाँ पर बात करें यूआर की कट ऑफ कितनी रहेगी, यहाँ पर यूआर की कट ऑफ जो है वो सेवेंटी प्लस रहेगी। अगर सेवेंटी प्लस स्कोर है तो बिल्कुल आप यहाँ पर सेफली निकलोगे। ओबीसी की बात करें सिक्सटी फाइव प्लस ओबीसी के लिए यहाँ पर इनफ है, ठीक, इतना स्कोर कर लोगे आप सेफली यहाँ से निकल जाओगे। नेक्स्ट हम बात करें एससी और एसटी के बारे में, तो एससी और एसटी की जो कट ऑफ है यहाँ पर एससी की बात करें सिक्सटी प्लस इनफ है और एसटी की बात करें फिफ्टी फाइव प्लस अगर आप स्कोर यहाँ पर करते हो तो सेफली यहाँ से निकल सकते हो, कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली। ईडब्ल्यूएस की बात कर लें तो ईडब्ल्यूएस की कटऑफ जो यहाँ पर 58 प्लस रहने वाली है, ये आपका ओवरऑल लेवल थ्री का कटऑफ रहेगा, ठीक है, और इसके अराउंड ही रहेगा मेरे अकॉर्डिंग, जहाँ तक अब मुझे लगता है ये आपका कट ऑफ होने वाला है। जब आपका रिजल्ट आएगा ना सी बी टी टू का तो आप बिल्कुल मैच करना, लगभग आपको यही कट ऑफ देखने को मिलेगा, क्योंकि जितना मैंने कमेंट को एनालाइज करा है, जितना मैंने एग्जाम लेवल को एनालाइज करा है, जो रिजल्ट आया वो ये निकल के आया है, ठीक। जो रियलिटी था RRB NTPC CBT two cut off का वो मैंने आपको दिखा दिया है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने दोस्तों में। तो गाइज़ मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.